आज मैं आपको अपने जीवन की तीन कहानिया सुनाना चाहूँगा जादा कुछ नहीं बस तीन कहानिया मेरी पहली कहानी डॉट्स कनेक्ट करने के बारे में है रीट कॉलेज में ताखला लेने के 6 महने के अंदर ही मैंने पढ़ाई छोड़ दी पर मैं उसके 18 महीने बाद तक महां किसी तरह आता जाता रहा तो सवाल उठता है कि मैंने कॉलेज क्यों छोड़ा एक्चुली इसकी शुरुवात मेरे जन्द से पहले की है मेरी बाइलोजकल मदर एक यंग अनमेरीड ग्रेजुएट स्टुडेंट थी और वा मुझे किसी और को एडॉप्शन के लिए देना चाहती थी पर उनकी एक ख्वाइश थी उनकी ख्वाइश थी कि कोई कॉलेज ग्रेजुएट ही मुझे अडॉप्ट करे सब कुछ बिल्कुल सेट था और मैं एक वकील और उसकी वाइख के द्वारा एडॉप्ट किया जाने वाला था कि अचानक मुझे देखकर उस कपल ने अपना विचार बदल दिया और डिसाइट किया कि उन्हें लड़का नहीं लड़की चाहिए इसलिए तब आधी रात को मेरे पैरेंट्स जो तब वेटिंग लिस्ट में थे उन्हें कॉल करके बोला गया कि हमारे पास एक बेबी बॉई है क्या आप उसे गोर लेना चाहेंगे और उन्होंने जट से हा कर दी पर बाद में मेरी बायलोजकल मदल को पता चला कि मेरी मां ग्रेजुएट नहीं है और पिता तो हाई स्कूल पास भी नहीं है इसलिए उन्होंने एडॉप्शन पेपर साइन करने से मना कर दिया पर कुछ महीनों बाद मेरे होने वाले पैरेंट्स के मुझे कॉलेज भेजने के प्रामिस के बाद वो मान गई तो मेरी जिन्दगी की शुरुआत कुछ इस तरह हुई और 17 साल बाद मैं कॉलेज गया पर गलती से मैंने स्टेंफोर्ड जितना ही महगा कॉलेज चुन लिया मेरे वर्किंग क्लास पैरेंट्स की सारी जमा पूजी मेरी पढ़ाई में जाने लगी छे महने बाद मुझे इस पढ़ाई में कोई वैल्यू नहीं दिखी मुझे कुछ आइडिया नहीं था कि मैं अपने जिन्दगी में क्या करना चाहता हूँ और कॉलेज मुझे किस तरह से इसमें हेल्प करेगा और उपर से मैं अपने पैरेंट्स की जीवन भर की कमाई खर्च करते जा रहा था इसलिए मैंने कॉलेज ड्रॉप आउट करने करने ने लिया और सोचा जो होगा अच्छा होगा उस समय तो यह सब कुछ मेरे लिए काफी डराऊना था पर जब मैं पीछे मुड़ कर देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यह मेरे जिन्दगी का one of the best decision था जैसे ही मैंने कॉलेज छोड़ा मेरे उपर से जरूरी क्लासिस करने की बाधिता खत्म हो गई और मैं चुप चाप सिर्फ अपने इंट्रेस्ट की क्लासिस करने लगा यह सब कुछ इतना आसान नहीं था मेरे पास रहने के लिए कोई रूम नहीं था इसलिए मुझे दोस्तों के रूम में फर्ष पर सोना पड़ता था मैं कोक की बाटल रॉटाने पर मिलने वाले पैसों से खाना खाता था मैं हर संडे साथ मील पैदल चलकर हरे कृष्णा टेमपल जाता था ताकि कम से कम हफ़ते में एक दिन पेट भर की खाना खा सकूँ यह मुझे काफी अच्छा लगता था मैंने अपनी लाइफ में जो कुछ भी अपनी क्यूरियोस्टी और इंट्यूशन की वज़त से किया वा बाद में मेरे लिए प्राइस्लिस साबित हुआ लेट में गिबन एक्जैंपल उस समय रीट कॉलेश शायद दुनिया की सबसे अच्छी जगे थी जहां कैलिग्रैफिस सिखाई जाती थी पूरे कैंपस में हर एक पोस्टर, हर एक लेबल बड़ी खुबसूरती से हाथों से कैलिग्रैफ किया होता था चुकि मैं कॉलेश से ड्रॉप आउट कर चुगा था इसलिए मुझे नॉर्मल क्लासिस करने की कोई जरूरत नहीं थी मैंने तै किया कि मैं कैलिग्रैफिक की क्लासिस करूँगा और इसे अच्छी तरह से सीखूँगा मैंने सेरिफ और सेंस सेरिफ टाइप क्लेशिस के बारे में सीखा अलग अलग लेटर कॉम्बिनेशन के बीच में स्पेस वैरी करना और किसी अच्छी टैपोग्रैफिक को क्या चीज अच्छा बनाती है यह भी सीखा यह खूबसूरत था इतना आर्टिस्टिक था कि इसे साइंस दोरा कैप्चर नहीं किया जा सकता और यह मुझे बहुत अच्छा लगता था उस से मैं ज़रा सी भी उमीद नहीं थी कि मैं इन चीजों का यूज कभी अपनी लाइफ में करूँगा लेकिन जब 10 साल बाद हम अपना पहला Macintosh कंप्यूटर बना रहे थे तब मैंने इसे Mac में डिजाइन कर दिया और Mac खूबसूरत टाइपोग्राफिय युक्त दुनिया का पहला कंप्यूटर बन गया अगर मैंने कॉले से ड्रॉप आउट नहीं किया होता तो Mac में कभी Multiple Type Faces या Proportionally Spaced Fonts नहीं होते और चुकि Windows ने Mac की Copy की थी तो शायद किसी भी Personal Computer में ये चीज़े नहीं होती अगर मैंने ड्रॉप आउट नहीं किया होता तो कभी Calligraphy की वो Classes नहीं कर पाता और फिर शायद Personal Computers में जो Fonts होते हैं वो होते ही नहीं कुछ बिल्कुल साफ नजर आता है आप कभी भी Future में जहाग कर डॉट्स कनेक्ट नहीं कर सकते आप सिर्फ पास्ट देखकर ही डॉट्स कनेक्ट कर सकते हैं इसलिए आपको यकीन करना होगा कि अभी जो हो रहा है वह आगे चलकर किसी न की हितरा आपके Future से कनेक्ट हो जाएगा आपको किसी न किसी चीज में विश्वास करना ही होगा अपने गट्स में, अपनी डेस्टिनी में, अपनी जिंदगी या फिर अपने कर्म में किसी न किसी चीज में विश्वास करना ही होगा क्योंकि इस बात में बिलीव करना कि आगे चलकर dots connect होंगे आपको अपने दिल की आवाज सुनने की हिम्मत देगा तब भी जब आप बिलकुल अलग रास्ते पर चल रहे होंगे मेरी दूसरी कहानी लव और लॉस के बारे में हैं मैं जिस चीज को चाहता था वह मुझे जल्दी ही मिल गई वोज और मैंने अपने पैरेंट्स के गराज से एप्पल शुरू की तब मैं 20 साल का था हमने बहुत मेहनत की और 10 साल में एप्पल दो लोगों से बढ़कर 2 बिलियन डॉलर और 4,000 लोगों की कमपनी हो गई हमने अभी एक साल पहले ही अपनी फाइनस्ट क्रियेशन मैंकिन टॉस रिलीज की मैं 30 का हो गया था और मुझे कमपनी से फायर कर दिया गया आप अपनी ही बनाए हुई कमपनी से फायर कैसे हो सकते हैं वेल जब कमपनी ग्रो होने लगी तब हमने एक टैलेंटिट आदमी को हायर किया मैंने सोचा कि वो मेरे साथ कमपनी रन करेगा पहले एक साल सब कुछ ठीक ठाक चला लेकिन फिर कमपनी के फ्यूचर विजन को लेके हम दोनों में मदभेध होने लगे बात बोर्ट आप डैलेक्टर्स तक पहुँच गई और उन लोगों ने उसका साथ दिया सो एड थर्टी मुझे निकाल दिया गया पब्लिकली निकाल दिया गया जो मेरी पूरी एडल्ट लाइफ का फोकस था वह अब खत्म हो चुका था और ये बिलकुल ही तबाह करने वाला था मुझे सच मुझ अगले कुछ महिनों तक समझ ही नहीं आया कि मैं क्या करूँ मुझे महसूस हुआ कि ये सब कुछ इतनी आसानी से एकसेप्ट करके मैंने अपने पहले की जनरेशन की ऑंट्रपनियोर्स को नीचा दिखाया है मैं डेविड पेकर्ड और बॉब नॉइस से मिला और उनसे सब कुछ ऐसा हो जाने पर माफी मांगी मैं एक बहुत बड़ा पब्लिक फेलियर था एक बार तो मैंने वैली छोड़कर जानी की भी सोची पर धीरे धीरे मुझे एसास हुआ कि मैं जो काम करता हूँ उसके लिए मैं अभी भी पैशनेट हूँ एपल में जो कुछ हुआ उसकी वज़े से मेरे पैशन में जरा से भी कमी नहीं आई है मुझे रेजक्ट कर दिया गया है पर मैं अभी भी अपने काम से प्यार करता हूँ इसलिए मैंने एक बार फिर से शुरुआत करने की सोची मैंने तब नहीं सोचा पर अब मुझे लगता है कि एपल से फायर किये जाने से अच्छी चीज मेरे साथ हो ही नहीं सकती थी सक्सेस्फुल होने का बोज अब विगनर होने के हलकेपन में बदल चुका था मैं एक बार फिर खुद को बहुत फ्री महसूस कर रहा था इस फीडम की वज़ा से मैं अपनी लाइफ की सबसी क्रियेटिव फेज में आ पाया अगले पांस सालों में मैंने एक कंपनी नेक्स्ट और एक दूसरी कंपनी पिक्सर स्टार्ट की और इसी दोरान मेरी मुलाकात एक बहुत ही अमेजिंग लेडी से हुई जो आगे चलकर मेरी वाइब बनी पिक्सर ने दुनिया की पहली कंप्यूटर एनिमेटेड मुवी ट्वाइ स्टोरी बनाई और इस वक्त यह दुनिया का सबसे सफल एनिमेशन स्टूडियो है एपल ने एक अप रत्याशित कदम उठाते हुए नेक्स्ट को खरीद लिया और मैं एपल में वापस चला गया आज एपल नेक्स्ट द्वारा डेवलब की गए टेकनॉलजी यूज़ करती है अब लोरी और मेरा एक सुन्दर सा परिवार है मैं बिल्कुल श्योर्टी के साथ कह सकता हूँ कि अगर मुझे एपल से नहीं निकाला गया होता तो मेरे साथ ये सब कुछ नहीं होता ये एक कड़वी दवा थी पर शायद पेशिंट को इसकी जरूरत थी कभी कभी जंदगी आपको इसी तरह ठोकर मारती है अपना विश्वास मत खोईए मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मैं सिर्फ इसलिए आगे बढ़ता गया क्योंकि मैं अपने काम से प्यार करता था आप रेली क्या पसंद करते हैं ये आपको जानना होगा जितना आपने लफ को फाइंड करना जरूरी है उतना ही उस काम को ढूरना जरूरी है जिसे आप सच मुझ इंजॉय करते हूँ आपका काम आपकी जंदगी का एक बड़ा हिस्सा होगा और टूली सेटिसफाइड होने का एक ही तरीका है कि आप वो करें जिसे आप सच मुझ एक बड़ा काम समझते हूँ और बड़ा काम करने का एक ही तरीका है कि आप वो करें जो करना आप इंजॉय करते हैं यदि आपको अभी तक वो काम नहीं मिला है तो आप रुकिए मत उसे खोशते रहे जैसा कि दिल से जुड़ी हर चीज में होता है वो जब आपको मिलेगा तब आपको पता चल जाएगा और जैसा कि किसी अच्छी रिलेशन्चिप में होता है वो समय के साथ साथ और अच्छा होता जाएगा इसलिए खोशते रहे रुकिये मत मेरी तीसरी कहानी देथ के बारे में है जब मैं 17 साल का था तो मैंने एक कोट पढ़ा था जो कुछ इस तरह था यदि आप हर रोज ऐसे जीएं जैसे कि ये आपकी जिंदगी का आखरी दिन है तो आप किसी न किसी दिन सही साबित हो जाएंगे इसने मेरे दिमाग पे एक इंप्रेशन बना दी और तब से पिछले 33 सालों से मैंने हर सुबह उठकर शीशे में देखा है और खुद से एक सवाल किया है अगर ये मेरी जिंदगी का आखरी दिन होता तो क्या मैं आज वो करता जो मैं करने वाला हूँ और जब भी लगातार कई दिनों तक जवाब नहीं होता है मैं समझ जाता हूँ कि कुछ बदलने की जरूरत है इस बात को याद रखना कि मैं बहुत जल्द मर जाओंगा मुझे अपनी लाइफ के बड़े डिसिजन्स लेने में सबसे जादा मदद करता है क्योंकि जब एक बार डेथ के बारे में सोचता हूँ तब सारी एक्सपेक्टेशन्स, सारा प्राइड, फेल होने का डर सब कुछ गायब हो जाता है और सिर्फ वही बसता है जो वाकई जरूरी है इस बात को याद रखना कि एक दिन मरना है किसी चीज़ को खोने के डर को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है आप पहले से ही नेकेड हैं ऐसा कोई रीजन नहीं कि आप अपने दिल की ना सुने करीब एक साल पहले मुझे पता चला कि मुझे कैंसर है सुबह सारे साथ बजे मेरा स्कैन हुआ जिसमें साफ साफ दिख रहा था कि मेरे पैंक्रियास में ट्यूमर है मुझे तो पता भी नहीं था कि पैंक्रियास होते क्या है डॉक्टर ने लगभग यकीन के साथ बताया कि मुझे एक ऐसा कैंसर है जिसका इलाज संभव नहीं है और अब मैं बस तीन से छे महने का महमान हूँ डॉक्टर ने सला दी कि मैं घर जाऊं और अपनी सारी चीजें व्यवस्थित कर लूँ जिसका इंडाइरेक्ट मतलब होता है कि आप मलने की तयारी कर लीजिए इसका मतलब कि आप कोशिश करिये कि आप अपने बच्चों से जो बाते अगले 10 साल में करते वे अगले कुछ महिनों में कर लीजिए इसका ये मतलब होता है कि आप सब कुछ दिवस्थित कर लीजिए ताकि आपके बाद आपकी फैमिली को कम से कम परिशानी हो इसका ये मतलब होता है कि आप सब को गुड़ बाय कर दीजिए जो सरजरी से ठीक हो सकता है मेरी सरजरी हुई और सौभाग से अब मैं ठीक हूँ मौत के इतना करीब मैं इससे पहले कभी नहीं पहुचा और उमीद करता हूँ कि अगले कुछ दश्टों तक पहुंचु भी नहीं ये सब देखने के बाद मैं और भी विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि डेथ एक useful बट intellectual concept है कोई मरना नहीं चाहता है यहां तक कि जो लुप स्वर्ग जाना चाहते हैं वो भी फिर भी मौत वो मन्जिल है जिसे हम सब शेयर करते हैं आज तक इससे कोई बचा नहीं है और ऐसा ही होना चाहिए क्योंकि शायद मौत ही इस जिन्दगी का सबसे बड़ा अविश्कार है यह जिन्दगी को बदलती है पुराने को हटा कर नए का रास्ता खोलती है और इस समय नए आप हैं पर जादा नहीं कुछी दिनों में आप भी पुराने हो जाएंगे और रास्ते से साफ हो जाएंगे इतना ड्रमाटिक होने के लिए मैं माफी चाहता हूँ पर यह सच है आपका समय सेमित है इसलिए इसे किसी और की जिन्दगी जी कर व्यर्थ मत कीजिए बेकार की सोच में मत फस्ये अपने जिन्दी को दूसरों के हिसाब से मत चलाइए औरों के विचारों के शोर में अपने अंदर की आवाज को अपने इंट्यूशन को मत डूबने दीजिए थैंक यू आल वेरि माच